नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी ने झारखंड को 177 करोड़ रुपए की स्वास्थ्य परियोजनाओं की दी सौगात, वर्चुअल समारोह में किया शिलान्यास। झारखंड में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को लगभग 177 करोड़ रुपए की विभिन्न स्वास्थ्य परियोजनाओं की वस्तुतः आधारशिला रखी है। पीएम एवीएम यानी Ayushman Bharat health infrastructure mission के तहत सभी परियोजनाओं में दो नर्सिंग कॉलेज, चार क्रिटिकल केयर ब्लॉक और तीन ब्लॉक सार्वजनिक स्वास्थ्य इकाइयां शामिल है। कोडरमा मेडिकल कॉलेज और दुमका के फूलो झानो मेडिकल कॉलेज में 25-25 करोड़ रुपए की लागत से नर्सिंग कॉलेजों का निर्माण किया जाएगा। रिम्स के चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर हिरेंद्र बिरुआ ने बताया कि केंद्र ने गंभीर रोगियों से निपटने के लिए रिम्स सहित झारखंड के विभिन्न जिलों में सीसीबी स्थापित करने का निर्णय लिया है। रिम्स में केवल गंभीर मरीजों के लिए 50 बिस्तरों वाला क्रिटिकल केयर ब्लॉक बनाया जाएगा। तीन अन्य सीसीबी का निर्माण गढ़वा 50 बेड, पाकुड़ 50 बेड और गिरिडीह 100 बेड में किया जाएगा। एक अधिकारी ने कहा कि देवघर जिले में तीन ब्लॉक सार्वजनिक स्वास्थ्य इकाइयां स्थापित की जाएगी। आपको बता दें कि इससे पहले केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने पीएनजी और सीएनजी के लिए गोड्डा दुमका भौगोलिक क्षेत्र में एचपीसीएल के गैस नेटवर्क की नींव रखी है। देवघर में शहरी गैस वितरण परियोजना के तहत इंडियन ऑयल के पीएनजी का उद्घाटन किया गया था। झारखंड विधानसभा में झारखंड का आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट हुआ पेश। झारखंड विधानसभा के बजट सत्र के दूसरे दिन यानी सोमवार को सदन में वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने झारखंड का आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 रिपोर्ट पेश किया। रिपोर्ट में कहा गया है कि झारखंड की जीएसडीपी राष्ट्रीय लेखा के आधार पर 2011-12 में लगभग एक लाख पचास हजार करोड़ रुपए था, जो 2018-19 में बढ़कर दो लाख उनतीस हजार करोड़ रुपए से अधिक हो गया है और वर्तमान में तीन लाख पाँच हजार करोड़ रुपए से अधिक है। आपको बता दें कि कोविड काल में ये आंकड़ा गिर गया था, हालांकि तब से लेकर राज्य की जीएसडीपी में लगातार वृद्धि ही हुई है। वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने बताया कि वर्ष 2020-21 में झारखंड का देश की जीडीपी में 1.6% का योगदान था, जो वर्ष 2021-22 में बढ़कर 1.63% हो गया। वर्ष 2022-23 में इसमें मामूली गिरावट आई और यह आंकड़ा 1.62% पर रहा। रिपोर्ट में कहा गया है कि प्रति व्यक्ति आय के संदर्भ में झारखंड देश की सबसे कम प्रति व्यक्ति आय वाले राज्यों में से एक है। पीएम मोदी द्वारा पाँच सौ चौवन स्टेशनों के ऑनलाइन शिलान्यास पर जनप्रतिनिधियों का हर्ष, बोले रेलवे क्षेत्र में तेज होगा विकास।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को देश भर के पाँच सौ चौवन रेलवे स्टेशनों को अमृत स्टेशन में बदलने की ऑनलाइन आधारशिला रखी है। इसके तहत राज्य के कई स्टेशनों का पुनर्विकास किया जाएगा। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री ने रांची रेल मंडल की 26 परियोजनाओं का भी शिलान्यास किया है, जिस पर लगभग 400 करोड़ रुपए खर्च होंगे। इस मौके पर प्रतिनिधियों ने कहा कि रेलवे क्षेत्र में प्रगति से विकास की रफ्तार बढ़ेगी। इस मौके पर सांसद संजय सेठ ने कहा कि पूरे देश के लिए आज का दिन अहम है। दुनिया के नक्शे पर दौड़ता हुआ भारत है, जो ना तो थकता है ना ही डरता है। प्रधानमंत्री ने 10 साल में देश एवं रेलवे की तकदीर एवं तस्वीर बदल दी है। गीता कोड़ा के कांग्रेस छोड़ने पर मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने दिया चौंकाने वाला बयान। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा कि कांग्रेस की सांसद गीता कोड़ा के भाजपा में शामिल होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कोल्हान प्रमंडल में गठबंधन की स्थिति पहले से काफी अच्छी होगी। उन्होंने विधानसभा के बाहर पत्रकारों से बातचीत में कहा कि लोकसभा चुनाव में कोई दिक्कत नहीं होने जा रही है। कोल्हान प्रमंडल में पिछले विधानसभा चुनाव में तो भाजपा खाता तक नहीं खोल पाई थी। इस बार दोनों लोकसभा सीटों पर भी गठबंधन ही जीत हासिल करेगा। गीता कोड़ा के स्थान पर गठबंधन का कौन प्रत्याशी चुनाव लड़ेगा, इस पर सीएम ने कहा कि गठबंधन के अंदर ये तय होगा कि कौन वहां से चुनाव लड़ेगा। मुख्यमंत्री ने नीति आयोग के आंकड़ों पर भी पलटवार किया। उन्होंने कहा कि नीति आयोग ने बताया कि भारत में मात्र पाँच प्रतिशत लोग ही गरीब बचे हैं, बाकी सब गरीबी रेखा से ऊपर आ चुके हैं। इस पर उन्होंने केंद्र सरकार से पूछे कि अगर 140 करोड़ की जनसंख्या में मात्र पाँच प्रतिशत अर्थात सात करोड़ लोग ही गरीब बचे हैं, तो फिर वे 80 करोड़ लोग कौन हैं जिन्हें मुफ्त अनाज देने की बात को एक उपलब्धि की तरह चुनावी रैलियों में प्रचारित की जाती है। हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के खिलाफ झामुमो की संकल्प सभा आज, समर्थकों में उत्साह भरेंगे चंपई सोरेन। पूर्व मुख्यमंत्री और सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के विरुद्ध पार्टी की संकल्प सभा मंगलवार को होगी। विधानसभा मैदान परिसर में होने वाली संकल्प सभा को मुख्यमंत्री चंपई सोरेन समेत वरीय नेता संबोधित करेंगे। आपको बता दें कि झामुमो महासचिव सह प्रवक्ता विनोद पांडे ने सोमवार की शाम सभा स्थल का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि झारखंड योद्धा हेमंत सोरेन को षड्यंत्र के तहत परेशान कर रही आदिवासी मूलवासी विरोधी केंद्र सरकार के खिलाफ यह उलगुलान है। झामुमो केंद्र सरकार की तानाशाही के विरोध में लोगों को जागरूक करने के काम में युद्ध स्तर पर जुटेगी। झारखंड में आज एक पॉइंट चालीस लाख करोड़ रुपए का बजट पेश किए जाने का अनुमान, किसानों की कर्ज माफी का बढ़ सकता है दायरा। झारखंड सरकार द्वारा अगले वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए बजट पेश किया जाएगा। अनुमानतः यह एक पॉइंट चालीस लाख करोड़ रुपए का होगा। कुल बजट का 75 प्रतिशत हिस्सा विकास योजनाओं पर खर्च किए जाने का अनुमान है। बजट में आवास योजना, 125 यूनिट मुफ्त बिजली और किसानों की कर्ज माफी का दायरा बढ़ाए जाने का भी अनुमान है। राज्य में फिलहाल 100 यूनिट मुफ्त बिजली की योजना लागू है। सरकार इसे बढ़ाकर 125 यूनिट कर रही है।
इससे संबंधित फैसले पर कैबिनेट की सहमति मिल चुकी है। योजना अगले वित्तीय वर्ष से प्रभावी होगी। आपको बता दें कि बजट में इसके लिए अतिरिक्त प्रावधान भी किया गया है। सरकार ने किसानों को कर्ज से मुक्ति दिलाने के लिए कर्ज माफी का दायरा बढ़ाने का भी फैसला किया है। फिलहाल पचास हजार रुपये तक कर्ज माफी की योजना लागू है। अगले वित्तीय वर्ष से इसे बढ़ाकर दो लाख रुपए का करने का अनुमान है। सरकार ने गरीबों के लिए नई आवास योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत 20 लाख गरीबों को अबुआ आवास देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। आपको बता दें कि इस लक्ष्य को तीन साल में पूरा किया जाएगा। प्रति आवास दो लाख रुपए देने का निर्णय लिया गया है। झारखंड के मध्य विद्यालयों में 3218 पद प्रधानाध्यापक के सृजित, लेकिन केवल 55 ही हैं अस्थायी। राज्य के मध्य विद्यालयों में प्रधानाध्यापक के 3218 पद सृजित हैं, लेकिन इनमें से मात्र 55 विद्यालय में ही अस्थायी प्रधानाध्यापक हैं। अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ के प्रदेश प्रवक्ता नसीम अहमद ने कहा कि एक ओर विद्यालय में प्रधानाध्यापक नहीं है, वहीं दूसरी ओर शिक्षकों की प्रोन्नति नहीं मिल रही है। उन्होंने कहा कि राज्य के 16 जिलों में एक भी विद्यालय में प्रधानाध्यापक नहीं है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के निर्देश के बाद भी जिला स्तर पर शिक्षकों की प्रोन्नति की प्रक्रिया पूरी नहीं की जा रही है। आपको बता दें कि जिलों में शिक्षकों को ग्रेड चार से ग्रेड सात में प्रोन्नति की प्रक्रिया लंबित है। राज्य में मात्र चार जिलों में शिक्षकों को ग्रेड चार में प्रथम चरण की प्रोन्नति देने की प्रक्रिया पूरी की गई है। प्रोन्नति नियमावली में स्पष्ट उल्लेख है कि प्रत्येक वर्ष दिसंबर में वरीयता का निर्धारण कर लिस्ट जारी किया जाना है और अप्रैल तक प्रोन्नति की प्रक्रिया पूरी करने का प्रावधान है। इसके बाद भी शिक्षकों को समय पर प्रोन्नति नहीं मिल रही है।